Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं जा रही हूँ मटर पनीर मसाला बनाने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूले, और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर ले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मटर पनीर मसाला बनाना।
मटर पनीर मसाला बनाने के लिए हम लेंगे डेढ़ सौ ग्राम मटर, तीन सौ ग्राम पनीर क्यूब्स में कटे हुए, दो कटे हुए प्याज, तीन टमाटर, ऑयल, नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। खड़े मसाले में एक टुकड़ा दालचीनी, एक बड़ी इलायची, तीन छोटे इलायची, चार लौंग, लहसुन अदरक ग्रेट किया हुआ दो चम्मच, कसूरी मेथी, घर का बना हुआ मक्खन। सबसे पहले कढ़ाई गरम कर लेंगे। गरम हो गया है कढ़ाई, तेल डाल देंगे एक चम्मच, सारे खड़े मसाले डाल देंगे। दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, इसे चार से पाँच सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर इसमें कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। इसे एक से दो मिनट भूनने के बाद ग्रेट किया हुआ लहसुन अदरक डाल देंगे। आप चाहो तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो। इसे भून लेना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देख सकते हो इसका कलर चेंज हो गया है। इसमें सारे सूखे मसाले ऐड कर देंगे। जीरा पाउडर आधी चम्मच, धनिया पाउडर आधी चम्मच, मिर्ची पाउडर आधी चम्मच, हल्दी पाउडर आधी चम्मच, नमक स्वादानुसार। इन सबको भून लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे, फिर इसको अच्छी तरह से भून लेना है। ये देख सकते हो ये बहुत अच्छी तरह से भुन गया है। इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर चाहो तो पीस के भी यूज़ कर सकते हो। इसे ढक देंगे। ढकने के बाद तीन से चार मिनट तक ढक के रखेंगे तो ये टमाटर अच्छे से पक जाएगा। तब तक हम पनीर तवे पे सेक लेंगे। आप चाहो तो कच्चा पनीर भी यूज़ कर सकते हो। मैं इसे तवे पे सेक रही हूँ पनीर को।
इसमें ऑयल लगा देंगे थोड़ा सा और सारे पनीर के क्यूब्स को इसमें डाल देंगे और सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, दो से तीन मिनट के लिए। अगर ज़्यादा सेकेंगे तो ये हार्ड हो जाएगा पनीर। ये पलट के देख लेते हैं इसको। बस इतना ही सेकना है। सब सेक गया है, फिर हम पलट लेंगे इसको। गैस को बंद कर लेंगे। टमाटर भी चेक कर लेते हैं हम। ये टमाटर भी अच्छे से फ्राई हो गया है। इसको हम जार में निकाल लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे ठंडा करके। फिर से कढ़ाई चढ़ा देंगे गर्म होने, ऑयल डाल देंगे इसमें, मटर को फ्राई कर लेंगे। मैंने फ्रोज़न मटर यूज़ किया है, आप चाहो तो फ्रेश मटर भी यूज़ कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के लिए, बिल्कुल हल्का सा। उससे मटर में टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। इसको एक से दो मिनट भूनने के बाद जो हमने ग्रेवी रेडी किया है, ग्रेवी को डाल देंगे इसमें और इसे भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए। ये अच्छे से भुन गया है, इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। वो आप अपने हिसाब से थिक या पतला मोटा रख सकते हो। और इसको हम ढक देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। ये देख सकते हो इसमें अच्छी उबाल आ गई है। इसमें सारे पनीर के क्यूब्स ऐड कर देंगे। पनीर के क्यूब्स डालने के बाद इसे ढक देंगे हम तीन से चार मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे।
ये बिल्कुल रेडी है। ग्रेवी भी इसकी अच्छी बनी है, थिक है। इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे और घर का बनाया हुआ मक्खन। मैंने बस वो दूध वाली मलाई मैंने लिया और उसको फेंट दिया अच्छे से। आप चाहो तो मार्केट वाली क्रीम भी यूज़ कर सकते हो। तो बिल्कुल रेडी है ये। आप सब भी ट्राई करना, बहुत इजी है बनाना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thanks for watching.